हाई फ्रेंड्स विल्कुम्तिस इलेक्ट्रोनिक्स मैं हूँ आपका दोस्प्रभात फ्रेंड्स आज आमार सब्जेक्ट है मुबाइल इन्वर्टर फ्रेंड्स आप लोगों ने कुछ-कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि यार पीसीबी में ये वीडियो मुध बनाना बट तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो करते हैं आपका वीडियो सबसे पहले हम एक बलैंक पीसिबी लेंगे और उसके उपर हम सारे कंपोंट्स मतलब तीन कंपोंट्स पहले बीठा देंगे और बीठा कर हम सोलरिंग कड़ेंगे ओके तो चलिए हम पहले बीठा देते हैं सबको देखिए फ्रेंड्स कैपसिटर और रेजिस्टर का कनेक्शन कुछ इस तरह का है अब हम सब को सोल्डरिंग करके और भी मजबूत बना लेते और उसके बाद हम कनेक्शन करेंगे देखिए फ्रेंड्स हमने सोल्डरिंग कर दिया है आप देख सकते हैं और यह देखिए फ्रेंड्स यह तीनों चीज़ों का कनेक्शन कुछ इस तरह का होगा रेजिस्टर ट्रांसफॉर्मर और यह क्यापसिटर इन तीनों का कनेक्शन इस तरह का हैं तो आप लोग देख लिजिए कि हम पीसीवी में इसका कनेक्शन किस तरह से करते हैं होगे देखिए के इक्यापसिटरर रेजिस्टरर और प्रांसफॉर्मर तीनों की कनेक्शन दो वायर्स के लेक्श हम ने कर दिये हैं ओके यह देखिए फ्रेंड्स इस तरह का दिकर— यह without PCB का है आप देख सकते हैं किस तरह से यह दिख रहा है इस तरह का connection ही होगा बस इसी तरह से connection होगा ओके अब हम transistor लगाएंगे ओके दिखिए यह transistor D882 ओके यह वाला transistor हम ठीक transformer के सामने बिठाएंगे विल्कुर सामने बिठाएंगे इस लिए यह दिखने में भी थोड़ा अच्छा लाएगा ओके तो चलिए फटा बट से इस transformer को सोल्री कर लेते हैं इसकी मजबूती के लिए पीसीपी में इसकी मजबूती के लिए हैं सबसे पहले हम इसको सोल्री कर लेते हैं ओके रिजिए फ्रैंड्स हमने सोल्रींग कर दिया है इस पीसीपी के साथ अभण आपको दिखाएं ट्रंजेस्टर और यह त्रांसफं़र्मर की कनेक्षिन्ट विदाफ पीसीबी ओके तो यह दिख़े फ्रेंड्स यह ओरिजिनल पर ऐसी इसकी कनेक्षिन है transformer और यह transistor की ओके तो आपको PCB में भी आपको दिखा देते हैं कि यह दोनों की connection क्या है यह देखिए friends यह जो center वाले वायर है center वाले वायर से इस वायर की connection होगी देखिए यह वायर की हम connection करेंगे सबसे पहले पॉके और दूसरी जो वायर है यह देखिए इस साइट की वायर से यह सीधा लग जाएगा ओके इस सीधा लग जाएगा यह देखिए यह वाला रॉंट ओके आपको एकदम कॉपी करना है इस बीडियो को अगर आप इसे बनाए चाहते है तो एकदम कॉपी किए इस वीडियो का ओके तो यह एफ्रेंट्स हमने इसको सल्डिक कर लिया है सेंटर वाले पॉइंट को इस पॉइंट के साथ कर दिया है आप देख सकते हैं इस पॉइंट के साथ कर दिया है और इस साइट पॉइंट को हमने यह एकदम सीधा लगा दिया है इस पॉइंट के साथ आप देखी सकते हैं Okay, आपको एक दम copyright करना है एक दम copy करना है तब भी आप एक दम आसे निस सी बना पाएंगे और ये बाला ये वाला Plus है, ये Elsa VFR続त है और ये वाला Plus है , ये धिस्क्रमा को ने कर देखिए इन्बोट के बैटरी के ऐ और ये वाला लास मेनस के दो वायर निकाल दिये है यहां से और यहां पर हम यह यूस्बी पोर्ट लगाएंगे ओके तो आप नीचे देखिए यह बहुत ही पेचिदा हो चुका है मत देखिए आपका सर चकड़ा जाएगा ओके अब करेंगे तो आसा नहीं हो जाएगी और यहां पर हम यह यूस्बी पोर्ट लगाएंगे ओके पहले हम सुपर ग्लू से चिपका देंगे उसके बाद सोल्री कर देंगे ओके तो यह देखिए फ्रेंड्स हमारा मशीन पूरा का पूरा तयार हो चुका है बस एक चीज़ बागी है आउटपुट तो यह देखिए फ्रेंड्स यहां पे दो पॉइंट अभी भी बचा हैं यह दोनों पॉइंट आउटपुट है जो फॉक्त के लिए भी हम दो वायर लगा लेते हैं अगे देखिएज फ्रेंड्स हम 2 लगा लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स दो आउटपुट भी निकल चुका है तो हमारा सब्सक्राइ यह कैसा वर्क करता है मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखा दिया था तो आप वहाँ पर में लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप वहाँ पर जाके देख सकते ओके तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा ओके और फर्क इतना है इसमें जो यह यूस्बी पोर्ट है उसमें सिर्फ 9 वोल्ट की बैटी का कनेक्टर है ओके एक और बात फ्रेंड्स इस वीडियो को छोड़ने से पहले एक लास्ट एक बात बोलता हूँ अगर आपको बुरा लगा है तो एक डिसलाइक ठोक है और अगर अच् को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहूंगा अगर आपको अच्छा लगाए तो सब्सक्राइब कीजिए परना गो ओके तो फ्रेंड्स मिलते नेक्स टाइम तब तक के लिए हम आइस डे बाई और सब लोग अच्छा रहेएगा ओके बाई